दोस्तो रिसेंटली पेबल उनकी बहुत सरे अच्छे अच्छी स्मार्टोजेसे लाwnच कर रहा है तेकिन अभी के टेंप उनके जादा तर स्मार्टोजेस उनकी खु़िकिय। के टैडिके वब्साइट के उपर लांच हो रही है सो उनकी ऐसी ही और एक smart watch recently launch हुई है जो कि है पेबल मैगनम दोस्तो आज किसी वीडियो में हम इसी smart watch को detail में explore करने वाले है जानिंग इसके detail specifications कैस की price होने वाली है और price की साबसे ये smart watch value for money है या फिर नहीं इसके बारे में भी बात करेंगे इस smart watch के design के आपको बहुत ही premium design दिखने मिलता है और ये smart watch इतने सारे colors के अंदर available है इस smart watch के साथ आपको IP67 rating भी दिखने मिलती है डिस्पले के बात करें तो 1.4 रिंचेस का AMOLED डिस्पले है जिसके साथ आपको 700 nits की brightness और always one display का feature भी दिखने मिलता है Bluetooth calling का feature है और इस smart watch के अंदर आप कुछ context से उकर की भी रख सकते है इस smart watch के bat life के बात करें तो 250 image के battery दिखने मिलता है जो कि आपको normal uses पर 5 disc around चल जाएगी अगर आप calling feature के साथ यूज़ करते हो तो 1-2 दिन के असपास चल जाएगी healthy related आपको main main track के से दिखने मिलता है जिसकी heart rate monitor है SP2S sleep tracking है और इसाथ breathing exercise का feature भी दिखने मिलता है और इसके साथ multiple type के sports modes भी दिखने मिलता है smart watch के अंदर आपको कुछ features extra दिखने मिलता है जिसकी inbuilt calculator है और इसाथ app drawer भी दिखने मिलता है smart features जिसकी smart notification, camera shutter button, weather information, music control इस type की features भी है utility features जिसकी timer sit करना, alarm sit करना, stopwatch लगाना है इस type की features भी है और सरे type के watch faces है और इस smart watch को smartphone के साथ connect करने के लिए आपको इस app का use करना पड़ता है smart watch की weight की बात करे तो 60 gram के around smart watch का overall weight होने वाला है और यह smart watch meeting China है अब इस smart watch की price की बात करे तो 3999 इसकी price है इस price की साबसे यह smart watch मुझे बहुती overpriced लगी मुझे लगता है यह smart watch 2999 के अंडर की price range में होनी चाहिए थी इसके उपर आपकी क्या राय हूँ हमें comment section में जरूर बताए तिन आराच की इस video में इतना है मिलता है ऐसी अगली video में